हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त विजय और आज के इस ट्रेनिंग वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही स्वस्थ होंगे और सकुशल होंगे और जिस भी जगह पे होंगे अपना कार्यकलाप बहुत बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। अगर आप घर पे होंगे तो अपने परिवार के साथ बहुत ही आनंददायक तरीके से अपने समय गुजार रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NBFCs के बारे में। जी हाँ, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज के बारे में बात करेंगे। इसके पहले जो दो वीडियो हैं उनमें हम बात किए थे Small Finance Bank के बारे में और Payment Bank के बारे में। उम्मीद कर रहा हूं कि आप वो वीडियो देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसके लिंक दे दूंगा, तो आप उसको देख लीजिएगा। छोटी-छोटी जानकारियाँ हैं उनके बारे में आपको एक अवधारणा पता चलेगा। उस वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा कि Payment Bank, स्मॉल बैंक जो फाइनेंस बैंक है उनको किस अवधारणा के तहत खोले गए थे। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के बारे में। जी हाँ, गैर वित्तीय संस्थान जिसको NBFCs बोलते हैं, इनका जो पंजीयन है वो वो कंपनी अधिनियम 2013 के तहत किया गया, जिसे कंपनी अधिनियम 1956 के रूप में भी जाना जाता है। तो उनके तहत उनका पंजीयन किया गया है। NBFCs हैं कुछ सेलेक्टेड बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जैसे लोन और credit facilities, retirement planning, money market और share, stock, debenture, government security की खरीद विक्रय या उनका अधिग्रहण, और साथ ही साथ ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। ये जो NBFCs हैं, NBFCs पब्लिक से डिपॉजिट नहीं ले सकते। दोस्तों, NBFCs का जो मुख्य कार्य है वो एग्रीकल्चर एक्टिविटी नहीं हो सकता, साथ ही इंडस्ट्रियल एक्टिविटी नहीं हो सकता और इमूवेबल प्रॉपर्टी का सेल, परचेस और हायर भी ये एक्टिविटी नहीं हो सकता है। एक्चुअल में NBFCs का जो मुख्य बिजनेस है वो ऋण सुविधाएं प्रदान करना होता है, चाहे वो होलसेलर हो, चाहे रिटेलर हो, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो, चाहे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हो, इनको उनके जगह पर कम से कम अफोर्डेबल तरीके से उनको ऋण सुविधाएं प्राप्त करना है। ये एक्चुअल में एक डाइवर्सिफाइड सर्विस प्रोडक्ट ये अडॉप्ट करते हैं और ये कम समय में त्वरित तरीके से आसानी से ऋण सुविधाएं प्रदान करते हैं। कस्टमर यूज़र फ्रेंडली रहते हैं, कस्टमर ओरिएंटेड रहते हैं, सर्विस ओरिएंटेड रहते हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी पॉपुलर होते हैं और ग्राहकों तक उनके नीड के हिसाब से, उनकी आवश्यकताओं के हिसाब से वो बहुत सरल तरीके से पहुंच जाते हैं। जी हाँ, NBFCs के मुख्य कार्य होते हैं। NBFCs के ऑपरेशन चालू करने से पहले एक्चुअल में NBFCs को जो है reserve bank of India, reserve bank of India के साथ उनको पंजीयन कराना होता है कि ये जो है ये ऑपरेशन चालू करने वाले हैं, जो कंपनी एक्ट 2013 के तहत ऑलरेडी पंजीकृत हैं। एक्चुअल में ये रिजर्व बैंक से पंजीकृत होते हैं, लेकिन इनमें बैंकिंग का लाइसेंस नहीं होता है। और यहाँ पर अगर पंजीयन करने के लिए इनको जो है नेट ओन फंड जो है वो कम से कम दो करोड़ होना चाहिए। नेट ओन फंड जो है कम से कम दो करोड़ होना चाहिए अगर इंडियन है। अगर फॉरेन सेक्टर के इन्वेस्टर हैं तो उनके लिए कम से कम पाँच करोड़ का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। अगर बैंक और NBFCs में अंतर देखेंगे तो NBFCs जो हैं वो सेलेक्टेड बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और ये बैंकों के जो निम्नलिखित कार्य वो नहीं कर सकते हैं। जैसे बैंक पब्लिक से डिपॉजिट लेते हैं तो NBFCs पब्लिक से डिपॉजिट नहीं ले सकते। दूसरा, बैंक्स जो है पेमेंट सेटलमेंट करते हैं, आरटीजीएस, एनईएफटी और चेक बुक वगैरह इशू करके पेमेंट करते हैं, जो NBFCs नहीं कर सकते। और तीसरा जो है, जो NBFCs नहीं कर सकते वो बैंक जो है डिपॉजिट रहता है तो वो क्या होता है, उनको इंश्योरेंस होता है DICGC से, deposit insurance and credit guarantee of corporation से, तो NBFCs में ये नहीं होते हैं। तो ये रिस्ट्रिक्शन है NBFCs के साथ। यहाँ दोस्तों, NBFCs जो हैं बहुत वेरियस टाइप के NBFCs होते हैं। अगर NBFCs के टाइप्स ऑफ NBFCs देखें तो बहुत किस्म के NBFCs होते हैं और इन NBFCs में पहला होता है एसेट फाइनेंस कंपनी। जी हाँ, एसेट फाइनेंस कंपनीज वो NBFCs होते हैं जो एसेट के रूप में प्रोडक्टिव वर्क के लिए या इंडियन इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए फाइनेंस करते हैं, जैसे जिनमें एसेट क्रिएट होता है, जैसे ट्रैक्टर्स हो गए हैं, व्हीकल्स हो गए हैं, एसेट्स हो गए हैं और लेथ मशीन्स हो गए, इक्विपमेंट्स हो गए, उनको लोन करते हैं। उनका मुख्य प्रिंसिपल जो बिजनेस होता है वो एसेट फाइनेंस के रूप में होता है। दूसरी जो कंपनी होती है वो लोन फाइनेंस कंपनी होती है। लोन फाइनेंस कंपनी ये ऐसी होते हैं जो डिफरेंट सेक्टर में वो लोन देते हैं और वो एसेट को छोड़ के, एसेट को छोड़ के, एसेट फाइनेंस को छोड़ के बाकी लोन देते हैं, जैसे पर्सनल लोन हो गया, कंज्यूमर लोन होंगे, ये इस टाइप के लोन देते हैं। फिर फिर होता है एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेप्ट बॉन्ड होता है। डेप्ट बॉन्ड उसमें भी ये इन्वेस्टमेंट करते हैं और इन्वेस्टमेंट टाइप के हैं, इसमें भी गवर्नमेंट के एक्विजिशन शेयर बॉन्ड वगैरह करते हैं। तो इस तरह के डिफरेंट टाइप के N B N B F Cs होते हैं। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो देखा जाए तो बहुत सारे NBFCs काम करते हैं, लेकिन अगर स्क्रीन पर देखा जाए, देखिए बहुत सारे कुछ टॉप मोस्ट NBFCs दिए हुए हैं, बट इसमें मुख्य तौर से देखा जाए तो नाबार्ड है, national bank for agriculture and rural development, L I C housing finance है और बजाज फाइनेंस हैं, इंडिया बुल्स हैं, ये रिलायंस कैपिटल हैं, ये मुख्य तौर पर हैं। तो ये NBFCs हैं। आपको इस वीडियो के माध्यम से मोटे तौर से अब पता चल गया होगा कि NBFCs क्या हैं और कौन से तहत रजिस्ट्रेशन होते हैं, क्या काम करते हैं, लिमिटेड बैंकिंग सर्विस करते हैं। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक कर दीजिए और चैनल में नए आए तो subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, क्योंकि मैं बैंक से प्रमोशन और इंटरव्यू से रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूँ, तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। जी हाँ, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जी हाँ, आप घर में अपने सब परिवार के साथ स्वस्थ रहें, सकुशल रहें, इसी कामना के साथ आपसे विदा लेता हूँ। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका धन्यवाद, नमस्कार, thank you so much.